नमस्कार दोस्तों, welcome back. बात करेंगे क्रिप्टो मार्केट से जुड़ी आज की कुछ बड़ी और लेटेस्ट अपडेट्स की और USA से कुछ बड़ी खबरें निकल कर आ रही है। साथ ही इस वीडियो में हम आपके साथ दो ऐसे कॉइन्स शेयर करेंगे जिसमें अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आने वाले टाइम में ये कॉइन आपको एक अच्छा प्रॉफिट निकाल कर दे सकते हैं। मतलब जिस तरीके से अभी ये ट्रेड कर रहे हैं, जिस प्राइस लेवल पर यहाँ से एक अच्छा प्रॉफिट आने वाले टाइम में आपको ये कॉइन्स निकाल कर देने वाले हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पर पहली अपडेट जो एसईसी से जुड़ी हुई है। SEC delays ARK Invest spot BTC ETF application, जहां पर बीटीसी की ईटीएफ एप्लीकेशंस को लेकर जो अभी यहां पर अपडेट्स निकल कर आ रही है। मतलब कुछ लोगों का ये मानना है जो ब्लैक रॉक है उनके जो इंसाइडर्स हैं उनके थ्रू ये रिपोर्ट निकल कर आ रही थी कि जो स्पॉट बीटीसी ईटीएफ है उसको अप्रूवल यहाँ पर मिल सकता है एसईसी की तरफ से। और एक्सपेक्टेड डेट की अगर हम बात करें तो उन्होंने यहाँ पर एक्सपेक्ट किया हुआ है कि आने वाले फोर टू सिक्स मंथ में यहाँ पर जो स्पॉट बीटीसी ईटीएफ है उसे जो अप्रूवल है वो यहाँ पर मिलने वाला है। एक और अपडेट आ रही थी कि यहाँ पर जो आर्क इन्वेस्ट है उसको लेकर जो स्पॉट बीटीसी ईटीएफ एप्लीकेशन है उसे यहाँ पर एसईसी के द्वारा अप्रूव किया जा सकता है, लेकिन एसईसी यहाँ पर इसे डिले करते हुए नजर आ रही है। मतलब यहाँ पर अभी जो एप्लीकेशन है उसे यहाँ पर अप्रूव नहीं किया गया है इनके द्वारा। साथ ही यहाँ पर अगर हम बात करें एसईसी की तो उन्होंने यहाँ पर रिक्वेस्ट भी की हुई है, मतलब वो ये चाहती है कि कुछ और यहाँ पर जो रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स है उनको लेकर अभी भी वो यहाँ पर थोड़ी चिंतित है। अगर वो यहाँ पर कंप्लीट होते हैं उसके बाद यहाँ पर जो ईटीएफ फाइलिंग हो रही है, मतलब स्पॉट बीटीसी ईटीएफ को लेकर जो फाइलिंग हो रही है, एप्लीकेशंस आ रही है, उन्हें वो अप्रूव कर सकता है। मतलब अभी भी यहाँ पर जो डिले है वो कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है और काफ़ी सारी कंपनीज है जिनकी जो एप्लीकेशंस है वो अभी यहाँ पर पेंडिंग में देखने को मिलेगी। और उसी में एक काफ़ी बड़ी कंपनी ब्लैक रॉक भी है जो एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, जिसका अगर हम मार्केट कैप देखें तो वहाँ पर वो ट्रिलियंस ऑफ डॉलर में है, तो उसे भी यहाँ पर अप्रूव्ड किया जा सकता है, लेकिन उसको भी अभी अगर हम देखें यहाँ पर डिले किया जा रहा है एसईसी के द्वारा। साथ ही अगर हम बात करें यहाँ पर अगली अपडेट की, वो जुड़ी है फार्मर प्रेसिडेंट ट्रंप से, जहां पर जो फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स है उसे रिवील किया गया और उसके मुताबिक अगर हम देखें जो यहाँ पर फॉर्मर प्रेसिडेंट थे डोनाल्ड ट्रंप, उनके पास इथीरियम होल्ड किए गए हैं और कितने इथीरियम है वो आप देख सकते हैं, लगभग two lakh fifty thousand dollar के जो इथीरियम है वो उनके पास यहाँ पर होल्ड करे गए हैं। यहाँ पर जो फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स है उनके थ्रू ये रिवील हुआ है, ऑफिशियली कोई अनाउंसमेंट उनके द्वारा नहीं की गई है, लेकिन एक काफ़ी बड़ी क्वांटिटी जिससे ये कहीं ना कहीं क्लियर हो रहा है कि यहाँ पर बड़े बड़े नाम हैं जिन्होंने क्रिप्टो में इन्वेस्ट किया हुआ है। इससे पहले भी आपने देखा होगा काफ़ी बड़ी कंपनीज के जो सीईओ है वो भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है। एलोन मस्क की अगर हम बात करें, उन्होंने यहाँ पर बीटीसी को होल्ड करके रखा हुआ है, मीम कॉइन के रूप में वो डॉज कॉइन को भी होल्ड करते हैं। और यहाँ पर अगर हम देखें इथीरियम को होल्ड किया गया है डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा। इसके अलावा अगली अपडेट माइक्रो स्ट्रेटजी से जुड़ी हुई है, जहां पर इनके स्टॉक में अच्छा खासा उछाल देखने को मिला है, लगभग 206% यहाँ पर इनका जो स्टॉक है वो यहाँ पर राइज हुआ है। और उसके रीजन की अगर हम बात करें तो इनके द्वारा यहाँ पर बीटीसी को एडॉप्ट किया गया है as its primary treasury reserve asset, और उसके बाद यहाँ पर इनका जो स्टॉक है उसमें एक बड़ी हाइप देखने को मिली हुई है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर दो ऐसे कॉइन्स की जो अभी के समय में आपको काफ़ी कम प्राइस पर देखने को मिलेंगे। मतलब अगर हम लास्ट वन ईयर की बात करें, ऑलमोस्ट यहाँ पर ये वन ईयर के लोवेस्ट लेवल पर देखने को मिलेंगे, जहाँ पर सबसे पहला जो कॉइन है वो है बोनफीडा। अगर हम यहाँ पर बोनफीडा की बात करें, 17.42 रुपीज़ पर अभी ये ट्रेड कर रहा है और वन ईयर के प्राइस लेवल की भी बात करें तो वन ईयर से लगभग यहाँ पर ये 63% डाउन में देखने को मिल रहा है। लास्ट वन मंथ में अगर हम देखें तो भी यहाँ पर ये 16% डाउन में हुआ है। लास्ट सेवन डेज़ की बात करें तो भी यहाँ पर ये 8% डाउन में है। लास्ट वन डे की बात करें तो ज़्यादा कुछ मूवमेंट यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही है, मतलब अच्छा खासा डाउनफॉल यहाँ पर इसके प्राइस में देखने को मिल रहा है। और ऑल टाइम हाई से भी अगर हम देखें तो यहाँ पर ये लगभग 64% कम चल रहा है, जो काफ़ी कम कॉइन्स आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि काफ़ी सारे कॉइन्स अपने ऑल टाइम हाई से ऊपर की ओर ट्रेड कर रहे हैं। लेकिन ये एक ऐसा कॉइन है जो यहाँ पर काफ़ी टाइम से शांत है और एक तरीके से अगर हम देखें ऑलमोस्ट यहाँ पर ये अपने लोवेस्ट लेवल तक पहुँच चुका है। अगर हम यहाँ पर ऑल टाइम लो की बात करें, वो भी इसने क्रिएट किया था 16.39 लगभग नाइन मंथ पहले। ऑल टाइम हाई की अगर हम बात करें, ये कॉइन गया हुआ है लगभग पाँच हज़ार रुपये के आसपास और अभी अगर आप देखें तो यहाँ पर ये 17.42। इसी वजह से क्रिप्टो मार्केट को काफ़ी सारे लोग यहाँ पर स्कैम भी कहते हैं, क्योंकि जिस प्रकार से यहाँ पर मूवमेंट देखने को मिलती है प्राइस में, वो कॉइन्स जो काफ़ी ज़्यादा ऊपर की ओर थे आज के समय में काफ़ी ज़्यादा डाउन में है। लेकिन ये एक ऐसा कॉइन है जो आने वाले टाइम में आपको प्रॉफिट निकाल कर दे सकता है, काफ़ी कम लेवल पर है। फंडामेंटली ये स्ट्रॉन्ग भी कॉइन है। अगर हम मार्केट कैप की बात करें तो मार्केट कैप के बेसिस पर लगभग यहाँ पर ये 776 नंबर पर रैंक कर रहा है, मतलब टॉप थाउजेंड के अंदर आपको ये देखने को मिल जाएगा। साथ ही अगर हम बात करें यहाँ पर अगले कॉइन की, जिस पर आप थोड़ा फोकस कर सकते हैं, क्योंकि ये भी काफ़ी हाई प्राइस पर देखने को मिल रहा था एक समय में, लेकिन उसके बाद जो डाउनफॉल देखने को मिला उस वजह से इसका प्राइस भी यहाँ पर अंडर टेन आ चुका है। हम यहाँ पर एल्गोरेंड की बात कर रहे हैं, एल्गो कॉइन जो यहाँ पर टॉप 50 में मार्केट कैप के बेसिस पर आपको देखने को मिलेगा। 45 नंबर पर अभी आपको ये दिखाई देगा मार्केट कैप के बेसिस पर। ऑल टाइम हाई की अगर हम बात करें तो उससे लगभग यहाँ पर ये 97% कम चल रहा है। ये वो कॉइन है जो लगभग यहाँ पर हमने बाय भी किया था 150 के आसपास भी, 100 रुपीज़ के आसपास भी, लेकिन अब आप देख सकते हैं यहाँ पर दस रुपये के आसपास आ चुका है। तो काफ़ी कम लोवेस्ट लेवल पर, जहाँ पर काफ़ी सारे कॉइन्स रिकवर कर रहे हैं, करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी तक इनमें रिकवरी देखने को नहीं मिली है। तो उम्मीद है कि यहाँ पर इनमें भी जो रिकवरी है वो देखने को मिल सकती है। अंडर टेन ये चले गया है। अगर हम ऑल टाइम लो की बात करें तो ऑलमोस्ट यहाँ पर अपने ऑल टाइम लो पर देखने को मिलेगा जो इसने क्रिएट किया था। अगर हम यहाँ पर स्टेटिस्टिक्स देखें तो उसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑल टाइम लो जो इसने क्रिएट किया था लगभग एट रुपीज़, उससे यहाँ पर ये थोड़ा ऊपर की ओर चल रहा है जो दो मंथ पहले क्रिएट किया था। ऑल टाइम हाई लगभग यहाँ पर टू सेवेंटी थ्री रुपीज़ था, उससे लगभग यहाँ पर नाइन्टी सेवन परसेंट डाउन में चल रहा है। तो ये दो कॉइन, उसके साथ ही दो और कॉइन जिन पर आपको फोकस करना चाहिए अगर आप मीम कॉइन्स को पसंद करते हैं तो वो है shiba inu, और उसके साथ ही एक और टोकन जो उसी के इकोसिस्टम का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टोकन है बोन टोकन, उस पर भी आपको थोड़ा फोकस करना चाहिए। मतलब ये कुछ कॉइन्स है जो आपको आने वाले टाइम में एक अच्छा प्रॉफिट निकाल कर दे सकते हैं। दोस्तों और कोई भी अपडेट पाने के लिए चैनल से जुड़ जाएं, साथ टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। Thank you.